Hello friends, Lions Gate portal खुल चुका है और ये टाइम है अपनी biggest and strongest desires and dreams को फुलफिल करने का, उनको manifest करने का। तो आज के वीडियो में मैं आपको एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊंगी जो आप यूज कर सकते हैं अपनी ड्रीम्स को manifest करने के लिए। ये प्रोसेस बहुत सिंपल है, बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है और मैं रीजनिंग बताऊंगी हर स्टेप के पीछे। छोटी सी प्रोसेस है, ज्यादा टाइम नहीं लेगी, बट एक अपॉर्चुनिटी है आपके लिए अपनी ड्रीम्स को manifest करने के लिए। सो, पहले समझते हैं कि lions gate portal है क्या। Lions gate portal एक वो कॉस्मिक इवेंट है जब सीरियस स्टार, अर्थ और सन टोटल अलाइनमेंट में है और बेसिकली इस कॉस्मिक इवेंट को एक आइडियल टाइम माना जाता है अपनी बिगेस्ट ड्रीम्स को manifest करने के लिए, क्योंकि सीरियस स्टार जो है वो बहुत लकी स्टार है। उसमें एनर्जीज हैं मार्स की और जुपिटर की, जो सिंबलाइज करती हैं एक्शन और गुड फॉर्च्यून। और जब गुड फॉर्च्यून अपने लक को आप एक्शन के साथ कंबाइन कर देते हैं तो वो परफेक्ट रेसिपी है आपकी ड्रीम्स को फुलफिल करने के लिए। सीरियस स्टार में क्वालिटी है जुपिटर की, जो कि लिंक्ड है ग्रोथ एंड विजडम से, और मार्स की जिसमें है डिटर्मिनेशन और एम्बिशन। तो ये परफेक्ट एनर्जीज हैं अपनी डिजायर्स को, अपने ड्रीम्स को manifest करने के लिए। तो अब समझते हैं कि इसको Lions Gate portal कहते क्यों हैं। इसको Lions Gate portal इसलिए कहते हैं क्योंकि इस टाइम पे जब सीरियस, अर्थ और स्टार एक कंप्लीट अलाइनमेंट में है, सन जो है वो लियो साइन से ट्रांजिट कर रहा है, तो इसलिए इसको Lions Gate portal कहते हैं। और उसमें एक और गुड फॉर्चून ये ऐड हो जाता है, उसमें एक और इम्पोर्टेंस ये ऐड हो जाती है कि ये हो रहा है एट्थ अगस्त को 2024। और आप इन तीनों का कॉम्बिनेशन देखिए, 888, 8 जो है वो इन्फिनिटी को रिप्रेजेंट करता है। It's a master manifestation number, power और रीबर्थ को रिप्रेजेंट करता है। तो ये परफेक्ट अपॉर्चुनिटी है अपने आप में वो पावर लाने की और अपने डिजायर्स को, अपनी विशेस को एक रीबर्थ देने की और वहां से ग्रो करने की। तो बेसिकली तीन चीजें, Lions Gate portal है, सीरियस स्टार जो है परफेक्ट अलाइनमेंट में है सन और अर्थ के, अर्थ इस टाइम पे ओपन है सारी एनर्जीज लेने के लिए सन से और सीरियस स्टार से, और 888 एक ऐसा इवेंट है जो कि मास्टर मैनिफेस्टर नंबर है और ओपन कर रहा है वो पोर्टल एनर्जीज को एक्सेप्ट करने के लिए। परफेक्ट टाइम है, देर मत कीजिए, let's start और बात करते हैं कि आपको क्या-क्या चाहिए इस manifestation प्रोसेस के अंदर। तो सिंपल सी चीजें हैं, कुछ ज्यादा नहीं चाहिए। आपको एक क्लेंजर चाहिए। ये क्लेंजर हो सकता है धूप, सेज, बे लीफ, जो भी आपके पास घर में अवेलेबल है, एक क्लेंजर चाहिए। फिर आपको ऑरा क्लेंजिंग म्यूजिक या मंत्रा चाहिए।
कोई भी मंत्र जिसमें आप बिलीव करते हैं, कोई भी म्यूजिक जिसके साथ आप मेडिटेशन करते हैं, जिसके साथ आप रेजोनेट कर पाते हैं पूरी प्रोसेस के अंदर, जो आपको काम डाउन करने में हेल्प करता है म्यूजिक, आपको वो म्यूजिक चाहिए। उसके बाद आपको चाहिए एक पेन और एक पेपर, और उसके साथ आपको चाहिए एक जर्नल, जो भी जर्नल, एक नई नोटबुक जिसके अंदर आप अपनी सारी विशेस, अपने ग्रेटिट्यूड्स को लिखना चाहते हैं, जो आपको खुशी देता है, राइट। जर्नल हमेशा वो होना चाहिए जिसको, जो आपके साथ रेजोनेट करे, जिसको आप उठाओ तो आपका मन करे कि आप इसको खोलो और इसके अंदर लिखो। कोई भी कॉपी नहीं लेनी है, ठीक है। जर्नल ऐसा लेना है जो आप, आपके साथ रेजोनेट करे। तो स्टार्ट करते हैं प्रोसेस। सिंपल सी प्रोसेस है। इससे पहले कि आप मेरे से ये पूछें और कमेंट्स में ये लिखें कि इसको करना कब है, तो इसको आप अभी से लेके, आज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ एट्थ ऑफ अगस्त है, आप इसको अभी से लेके सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त तक कर सकते हैं। इस टाइम पे एनर्जीज हाई होंगी। manifestation तो आप किसी भी टाइम पे कर सकते हैं, बट इस टाइम पे एनर्जीज हाई होगी। इस टाइम पे आपकी मैनिफेस्टेशंस ट्रू होने के चांसेस ज्यादा हैं क्योंकि अलाइनमेंट हो रही है, आपको कॉस्मिक पावर मिल रहा है इस टाइम पे कि आप मैनिफेस्टेशंस को अपनी ट्रू करें। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आप अपना क्लेंजर लेंगे। ये हो सकता है सेज, बे लीफ या फिर कोई भी धूप या अगरबत्ती हो सकती है। उसको लेके आप जिस एरिया में manifestation करेंगे, ये कोई भी एरिया हो सकता है। अगर आपके घर में कोई मंदिर है और आप वहां पे manifestation करना चाहते हैं, ये रिचुअल करना चाहते हैं, बाय ऑल मीन्स आप वहां पे कर सकते हैं। आपको नहीं पसंद है कि आप सबके सामने manifestation रिचुअल करें तो आप इसको अपने रूम में कर सकते हैं या फिर अपने वर्क डेस्क एरिया पे भी कर सकते हैं। एंड वर्क डेस्क एरिया मैं इसलिए कहती हूँ कि आप वहां पे कर सकते हैं क्योंकि वहीं से तो आप सारा काम करते हैं, वहां पे तो सारा एक्शन होता है। तो जहां पे एक्शन होता है अगर उसी एरिया में हम manifest करते हैं तो कितना पावरफुल हो जाएगा कि आपका एक्शन और आपका फॉर्च्यून दोनों मिलके काम कर रहे हैं। तो वहां पे उस एरिया को आप क्लेंस कर लीजिए अच्छी तरह से। और जब आप उस रूम को क्लेंस कर रहे हैं, जब आप उस धूप को या सेज को सारे कॉर्नर्स में लेके जा रहे हैं और एरिया को क्लेंस कर रहे हैं, तो आप अपने मन में बोलेंगे, I am preparing this area to receive all positive energies. I am preparing this area to receive all powerful energies. तो आप ये रिपीट करेंगे जब आप अपने रूम को क्लेंस करेंगे या एरिया को क्लेंस करेंगे। उसके बाद आप एक पोजीशन में बैठेंगे, जो भी कंफर्टेबल पोजीशन है, और 10 मिनट तक आप मेडिटेट करेंगे। आप मेडिटेट कर सकते हैं किसी भी म्यूजिक के साथ, आप मेडिटेट कर सकते हैं किसी भी मंत्र के साथ। कोई भी ऐसा सेंटेंस जो आपको मंत्र या फिर म्यूजिक या फिर एक फ्रेज जो आपको काम डाउन करता है, बिकॉज इस स्टेज पे आप क्या कर रहे हैं, आप अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं वो सारी कॉस्मिक एनर्जीज को रिसीव करने के लिए, और उसके लिए आपका स्टेट होना चाहिए काम डाउन स्टेट, जिसमें कि आप ये एनर्जीज को रिसीव कर सके। तो आप ओम भूर्भुवः स्वः मंत्रा यूज कर सकते हैं, रामादासा यूज कर सकते हैं या फिर कोई भी म्यूजिक यूज कर सकते हैं। सिंपल गोल ये है कि आप बेसिकली उस पॉइंट पे पहुंच जाएं जहां पे आप कंप्लीटली काम डाउन हो, आपके अंदर कोई एंशियसनेस ना हो, ताकि आप जो है अपनी ड्रीम्स को क्लियरली देख सके और उनको manifest करने के लिए सही स्टेट में हो, मेंटल स्टेट में हो। तो कितनी देर तक करना है? 10 मिनट, 15 मिनट। जब आपको ये लगे कि आप प्रिपेयर्ड हैं, आपका माइंड प्रिपेयर्ड है, आप में वो क्लैरिटी आ गई है, एंशियसनेस चली गई है और आप रेडी हैं एनर्जीज को रिसीव करने के लिए और अपनी थॉट्स को क्लियरली आर्टिकुलेट करने के लिए, तब आप नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप है कि आप अपनी विशेस को प्रेजेंट कंटिन्यूअस फॉर्म में लिखेंगे। आप लिखेंगे, फॉर एग्जाम्पल अगर आप जॉब को manifest करना चाहते हैं तो आप लिखेंगे I have a stable and secure job. अगर आप हेल्थ के बारे में लिखना चाहते हैं तो I am living my dream life in a perfectly healthy body. या फिर अगर आप मनी को manifest करना चाहते हैं तो आप लिखेंगे I am a money magnet, money shows up at various places for me, I have financial freedom and financial stability. So आप जो भी manifest करना चाहते हैं उसको आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस में लिखेंगे। प्रेजेंट कंटिन्यूअस में लिखने का ये रीजन है कि आप उसको manifest कर रहे हैं एज इफ ये आपके साथ अभी हो रहा है। और जब आप ये manifest करते हैं तो आपको ये फील करना है, जब ये आप ये लिखते हैं तो आपको ये फील करना है, बिकॉज वो फीलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। वो फीलिंग, वो स्टेज है आपकी जब आप सब कुछ आपके साथ वो हो रहा है। So you are living that manifestation, and when you are living that manifestation your body is in perfect harmony, your body and your mind is in perfect harmony with what you're manifesting. And वो important चीज है। तो आपने ये manifest कर लिया, आपने अपनी मैनिफेस्टेशंस लिख ली। ये कितनी विशेस हो सकती हैं? ये एक विश हो सकती है जो आप manifest कर रहे हैं, ये 10 विशेस हो सकती हैं जो आप manifest कर रहे हैं। इट्स अप टू यू कि आप कितनी विशेस को manifest कर रहे हैं। मेक श्योर कि जो आप manifest करना चाहते हैं वो जेन्युइन विश हो, लिखने के लिए नहीं लिखनी है, ठीक है। उसको ऐसे लिखना है कि आप जेन्युइनली वो चाहते हैं, उसको फील कर सकते हैं और उस अपनी बॉडी एंड अपने सोल को उस विश के अलाइनमेंट में ला सकते हैं, ठीक है। ये लिख लिया। अब इस विश को जो है, जिस पेपर पे ये लिखा है सारे विशेस, उसको फोल्ड करिए। कितनी बारी फोल्ड करना है कोई मैटर नहीं करता, सिंपल फोल्ड करिए और उसको अपने मंदिर में या अपने वॉलेट में या अपने वर्क एरिया में इसको रख दीजिए।
और इसको रख दीजिए और इसके साथ आप कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब आप अपना जर्नल लीजिए और उस जर्नल में ग्रैटिट्यूड लिखिए। ग्रैटिट्यूड लिखिए कि अगर आपकी विशेस जो अज्यूम करिए कि आपकी विशेस जो है वो सच हो गई हैं, आपने जॉब manifest कर लिया है, आपने मनी manifest कर लिया है, आपने हेल्थ manifest कर लिया है, आपने लव manifest कर लिया है, और जब वो हो गया है, manifest हो गया है, तो आपके अंदर क्या फीलिंग्स हैं, कैसा आप फील कर रहे हैं, क्या ग्रैटिट्यूड है, किन लोगों के लिए ग्रैटिट्यूड है, वो आप सब इस जर्नल में लिखिए और इस जर्नल को आप हर रोज लिखेंगे। सो, ये cleansing your house, meditating with mantra, writing down your wishes, ये तो आपको आज करना है या आज से लेके सिक्सटीन्थ अगस्त तक कभी भी कर सकते हैं आप। जब आपने ये कर लिया उसके बाद आप अपना जर्नल जो है वो रोज लिखेंगे और वो ऐसे लिखेंगे कि आपकी ड्रीम सब manifest हो चुकी हैं, सब सच हो गया है, आपके पास जॉब है, आपके पास हेल्थ है, आपके पास फैमिली है, आपके पास रिलेशनशिप्स है, आपके पास लव है, और जो भी आपको चाहिए, घर है, गाड़ी है, जो भी आपको चाहिए वो है। और उसके लिए आप किसके लिए थैंकफुल हैं, किसको ग्रैटिट्यूड अपना देना चाहते हैं। और ये ग्रैटिट्यूड सिर्फ यूनिवर्स को या भगवान को नहीं होगा, ये ग्रैटिट्यूड लोगों के लिए भी होगा। तो वो सब अपना ग्रैटिट्यूड आप रोज लिखेंगे। अब आप पूछेंगे या उसका क्या करें जो वो पेपर पे सब कुछ लिखा था, तो जो पेपर पे सब कुछ लिखा था उसको आपने मंदिर में या वॉलेट में या अपने वर्क एरिया में रख लिया। अब उसको कुछ नहीं करना, उसको वहां पे रहने देना है। अगले साल जब lions gate portal दोबारा खुलेगा तो इस पेपर को निकालना है, इसको बाहर ले जाके जलाना है और इसकी एशेस को हवा में जाने देना है, क्योंकि ये विशेस हमारी सब पूरी हो जाएंगी नेक्स्ट ईयर तक या पाथ पे होंगी और नई विशेस को लिखने का टाइम आ जाएगा। तो ये है सिंपल सा lions gate का रिचुअल। ज्यादा कुछ मेहनत करनी नहीं है, बट अपनी एनर्जीज को उस लेवल तक लाना है ताकि हम ये सब कुछ जो हमने लिखा है वो manifest कर सकें। अब एक बात मैं बताना चाहती हूँ कि manifestation जो है, लिखना एक बात है, एनर्जीज को लाना और उस स्टेट में होना एक बात है, बट उसके लिए कुछ मेहनत भी करनी पड़ेगी, सिर्फ लिखने से काम नहीं होगा। तो लिखना जो है वो आपके ब्रेन को प्राइम करता है, उसके बाद आपको मेहनत भी करनी है उसके लिए, और वो मेहनत कैसे करनी है, ये सारी एक्टिविटी जो है वो आपके ब्रेन को प्रिपेयर कर देगी और आपके पास खुद आइडियाज आने लग जाएंगे कि आप कैसे अपनी ड्रीम्स को manifest करें जो आपने उस पेपर में लिखी है। तो ये था lions gate portal के टाइम पे how to manifest your dreams, क्या रिचुअल फॉलो करना है। कोई भी क्वेश्चंस है कमेंट्स में लिख दीजिए, I will try to respond to each and every comment and every question, and wishing you lots of success in manifesting all your dreams in this Lions portal. Arigato abundance.